rajivschooling में आप सबका स्वागत है एक नए प्रश्न के साथ। चलिए देखते हैं इस प्रश्न में क्या दिया हुआ। लिखा है चार ओम, 8 ओम, 12 ओम तथा 24 ओम के प्रतिरोध की चार कुंडलियों को किस प्रकार संयोजित किया जाए ताकि संयोजन से अधिकतम तथा न्यूनतम प्रतिरोध प्राप्त हो। मैंने प्रतिरोध दे दिया गया है, चार ठो प्रतिरोध है, एक दिया है 4 ओम का, एक 8 ओम, 12 ओम तथा 24 ओम का। लिख लेते हैं इसमें R one equal 4 ohm, R two दिया है कितना 8 ओम, आर थ्री का वैल्यू दिया है 12 ओम, आर फोर का वैल्यू दिया है इक्वल 24 ओम। ये चार प्रतिरोध दे दिया है, R one, R two, R three, R four, सबका मान दिया है। बोल रहा है कि इनको किस प्रकार संयोजित करें कि अधिकतम धारा, कैसे संयोजित करें कि अधिकतम धारा प्राप्त हो और न्यूनतम धारा प्राप्त हो। हम जानते हैं कि किसी भी प्रतिरोध के संयोजन में अधिकतम धारा प्राप्त करने के लिए उस प्रतिरोध को किस में जोड़ा जाता है, उस प्रतिरोध को श्रेणी क्रम में जोड़ देते हैं। तो हमारा जो प्रतिरोध का संयोजन का जो तुल्य प्रतिरोध होता है वो अधिकतम होता है। यदि हम समानांतर क्रम में जोड़ते हैं तो प्रतिरोध के संयोजन का जो तुल्य प्रतिरोध होता है वह न्यूनतम होता है। तो हम पहले चलते हैं प्रतिरोध का संयोजन का अधिकतम धारा के लिए, लिख देते हैं अधिकतम धारा के लिए। अधिकतम धारा के लिए प्रतिरोधों का संयोजन किसमें करते हैं, श्रेणी क्रम में संयोजन करते हैं, यानी आर इक्वल हो जाएगा R one plus R two plus R three plus R four. सबका हम वैल्यू पुट कर देंगे। आर इक्वल आर वन का मान दे दिया है कितना, 4 ओम, 8 ओम, 12 ओम, 24 ओम। तो 4 प्लस 8 प्लस 12 प्लस 24। तो आर इक्वल सबको हम जोड़ देंगे 4 8 12 24 का, तो 4 8 12, 12 24 और 24 24 48 ओम। ये हमारा क्या हो जाएगा 48 ओम। एक ऐसा धारा है, ये हमारा अधिकतम प्रतिरोध है। क्या है, अधिकतम प्रतिरोध निकल गया। किस क्रम में जोड़ा गया है, श्रेणी क्रम में। जब हम प्रतिरोधों को श्रेणी क्रम में संयोजित करते हैं तो हमारा जो तुल्य प्रतिरोध होता है वो सबसे अधिकतम होता है। अब लिखेंगे न्यूनतम प्रतिरोध के लिए, क्या लिखेंगे, निम्नतम, निम्नतम प्रतिरोध के लिए।
न्यूनतम प्रतिरोध के लिए किसमें जोड़ देंगे? समानांतर क्रम या पार्श्व क्रम में जोड़ देंगे। तो वहां पर हमारा फॉर्मूला क्या हो जाएगा, वन इक्वल आर, वन अपन में आर इक्वल हो जाएगा वन अपन में आर वन प्लस वन अपन में R two plus one अपन में R three plus one अपन में आर फोर। सबका हम वैल्यू पुट कर देंगे। आर वन का दिया है चार ओम, आठ ओम, बारह ओम, चौबीस ओम, इक्वल वन अपन में चार प्लस वन अपन में आठ प्लस वन अपन में बारह प्लस वन अपन में ट्वेंटी फोर। वन अपन में आर इक्वल हो जाएगा, इन सबका एलसीएम लेंगे चार आठ बारह ट्वेंटी फोर का, तो हमारा हो जाएगा फोर्टी एट। एलसीएम आप निकाल लीजिएगा इसे, चार आठ बारह अगर चौबीस का हम एलसीएम लेते हैं तो ट्वेंटी फोर हो जाए, फोर्टी एट आ जाएगा। अब इसमें चार से डिवाइड कर देंगे तो जाएगा ट्वेल्व सिक्स प्लस टू फोर, नहीं फोर हो जाएगा प्लस टू हो जाएगा, तो वन इक्वल आर इक्वल हो जाएगा बारह छः अठारह और अठारह और चार कितना हो जाएगा, अठारह और चार हो जाएगा बाईस और दो चौबीस, यानी ट्वेंटी फोर अपन में फोर्टी एट, एक कट जाएगा, हो जाएगा वन अपन में टू। तो वन अपन में आर इक्वल हो जाएगा वन अपन में टू, तो आर इक्वल हो जाएगा हमारा दो ओम। अब देखिए ये क्या हो गया, मिनिमम हो गया सबसे। क्यों कैसे, देखिए मिनिमम हो गया, ये चार आठ बारह चौबीस है, ये चार प्रतिरोध दिया है, इन चारों में सबसे छोटा कौन प्रतिरोध है, चार ओम का प्रतिरोध है, मतलब कि तुल्य प्रतिरोध चार ओम से भी छोटा होगा। यानी किस क्रम में जोड़ा गया है, समानांतर क्रम में, पैरेलल सीरीज में जोड़ा गया है। जब पैरेलल सीरीज में हम जोड़ देते हैं तो हमारा जो तुल्य प्रतिरोध होता है सबसे छोटे प्रतिरोध से भी छोटा होता है। यही चीज जब हम प्रतिरोधों को इन सीरीज में जोड़ते हैं यानी श्रेणी क्रम में जोड़ देते हैं तो हमारा जो तुल्य प्रतिरोध होता है उस दिए हुए सभी प्रतिरोधों के में जो सबसे बड़ा प्रतिरोध होता है उससे भी बड़ा होता है, यानी कह सकते हैं सभी प्रतिरोधों के योग के बराबर होता है। अब देखिए सबसे बड़ा प्रतिरोध कितना है, चार आठ बारह चौबीस, सबसे बड़ा प्रतिरोध चौबीस ओम वाला है, लेकिन यहाँ पर हमारा तुल्य प्रतिरोध कितना आया, फोर्टी एट ओम आया है। यानी इससे प्रूफ यही होता है कि अगर हम श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं प्रतिरोधों को तो हमारा जो तुल्य <coughs> प्रतिरोध होगा वो सभी प्रतिरोधों के से भी बड़ा होगा, यानी अधिकतम प्रतिरोध जो होता है, मैक्सिमम जो बड़े वैल्यू का प्रतिरोध होता है उनसे भी बड़ा होता है, वो तुल्य प्रतिरोध होता है और सीरीज में छोटा हो जाता है। यदि अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब न किया तो सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको हर रोज एक नई वीडियो प्राप्त हो जाए। rajivschooling से जुड़ने के लिए धन्यवाद। आपका दिन मंगलमय हो।